सोलो चौटी स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर and we are here with another video and I hope कि आप सब ठीक होंगे। और यहाँ पे आज हमका जो रहने वाला है वो रहेगा सेशनल वर्क रहेगा, ठीक है, एक टाइप का, जिसके अंदर क्या होता है कि आप सबको एक टॉपिक आता है जिसमें आपको क्या लिखना होता है कि एक report लिखनी होती है, ठीक है, report लिखनी होती है आपको किस पे, कोई रेडियो का कार्यक्रम आप सुनोगे, ठीक है, एंड उसको आपको सुनना है और उसके बाद आपको उस पर एक report लिखनी है, ठीक है। जैसे हम बात करेंगे आपसे सामने यहाँ पे मन की बात पे, ठीक है, और ये आप सबको पता है prime minister of India Shri Narendra Modi ji के द्वारा जो है एक मुहिम चलाई गई थी 2014 के अंदर, है ना। तो यहाँ पे देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या लिखना है और कैसे लिखना है, ठीक है। और ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है क्योंकि मुझे पता है ये वीडियो, ये जो सेशन वर्क है ये आपको आता ही आता है, ठीक है। जो भी बच्चे हमारे B.Ed कर रहे हैं ना, स्पेशली फॉर दो स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है ये बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो, ठीक है। बस ध्यानपूर्वक देखना है आपको और सुनना है, ठीक है। फिर आप कोई भी टॉपिक लोगे तो आप उसके हिसाब से आप कर लोगे, ठीक है। बेसिकली होता क्या है, देखो अगर हम जनरली बात करें तो जैसे हमारा आज का टॉपिक यहाँ पे रहेगा मन की बात, तो आप यहाँ पे कोई भी टॉपिक ले सकते हैं जो आप सुन रहे हो, ठीक है। जैसे बहुत सारे हमारे रेडियो पे जो है प्रसारण होते हैं, ठीक है, आप सबने होगा, जैसे मुंबई से प्रसारण होते हैं, ठीक है, ऑल इंडिया रेडियो पे बहुत ज़्यादा, तो उनके अंदर आपको देखा होगा कि आपको वहाँ पे कुछ लोगों की स्टोरीज़ बताई जाती हैं, है ना, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स रहे हैं या फिर जो भी हमारे प्रेसिडेंट हैं अभी, ये बहुत सारे लोगों की जो है वो कुछ प्रेरणादायक स्टोरीज़ बताई जाती हैं, तो वो आपको सुननी होती है एक टाइप की, ठीक है। तो सिंपली आपको उसको सुनना होता है और उसमें क्या क्या चीज़ें आई हैं, ठीक है, क्या उसका मोटिव था प्रोग्राम का, क्यों वो प्रोग्राम बना, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको लिखनी होती हैं। तो हम देखेंगे वन बाई वन कि कैसे आपको चीज़ों को करना होता है। तो ये रहेगा हमारा मन की बात, ठीक है। और जो बच्चे B.Ed कर रहे हैं, चाहे वो जम्मू यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, जम्मू यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, जो भी इसके एफिलिएटेड कॉलेजेस आते हैं उनका ये सेशन वर्क है, या फिर जो dde director सॉरी हाँ dde जो हमारा है डायरेक्टरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन, जो भी जम्मू यूनिवर्सिटी के अंदर आता है, ठीक है, तो वहाँ पे भी आपका ये एक सेशनल वर्क है, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश में आप खुद कर लोगे, जब हिंदी में समझ आ जाएगा तो इंग्लिश वाले खुद कर लेंगे, ठीक है, इसमें इतना कुछ टफ नहीं है, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे सबसे पहले क्या रहता है, अपना परिचय रहता है, ठीक है। जैसे हमारा प्रोग्राम का नाम क्या है, मन की बात, ठीक है। तो इसके बारे में आपको इंट्रोडक्शन लिखना होता है, जैसे प्रोग्राम का उद्देश्य और लक्ष्य क्या है, ठीक है, यानी इस प्रोग्राम के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और एम्स क्या हैं। तो देखो मन की बात, पहले आप थोड़ा सा इसके बारे में इंट्रोडक्शन लिखो कि मन की बात हिंदी, मन की बात अनुवाद, दिल से बात करना, ठीक है। मन से बात मीन्स इसका हिंदी में अनुवाद है मन से बात करना, यानी दिल से बात करना। और शाब्दिक अनुवाद मन की बात आ गया। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आयोजित एक भारतीय रेडियो कार्यक्रम है, जिसमें हम जिसमें वह ऑल इंडिया रेडियो डीडी पर डीडी पर देश के लोगों को संबोधित कर रहे हैं, ठीक है। तो आप सबको पता है कि वो रेडियो के माध्यम से और टीवी पे भी आता है ये डीडी जो हमारा दूरदर्शन चैनल है, ठीक है। नेशनल और डीडी न्यूज़ वन पर भी आता है, ठीक है। उसके बाद आता है तीन अक्टूबर 2014 को पहले शो के बाद अभी तक जो है वन ज़ीरो सेवन आ चुका है बेसिकली, लेकिन हमने जो जो report बनाई है ये वन ज़ीरो सिक्स पे बनाई हुई है, ठीक है। और हो चुके हैं अभी वन ज़ीरो सेवन हो चुके हैं, लेकिन आपको वन ज़ीरो सिक्स लिखना है जो अभी वीडियो देख रहे हैं बच्चे। मन की बात का हंड्रेड जो एपिसोड था वो तीस अप्रैल 2023 को प्रसारित किया गया था और ये दुनिया भर में प्रसारित हुआ था, इसीलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और पूरे वर्ल्ड में हुआ था ये। वेबसाइट क्या है तो P M O N radio dot N I C dot in. उसके बाद भाषाएँ कौन कौन सी हैं तो मूल भाषा की बात करें तो हिंदी है, ठीक है, यानी जो हमारी फंडामेंटल भाषा बोल रहा हूँ आप एक टाइप की, ठीक है, जिसमें मेनली ये प्रसारण होता है, लेकिन और भी भाषाओं में इसका प्रसारण किया जाता है, जैसे असामी हो गया, बंगाली हो गया, बोडो हो गया, डोगरी, अंग्रेजी, तो ये आप सारी देख सकते हो यहाँ पे, गारो हो गया, गुजराती, कन्नडा, कन्नडा भाई जिसको हम कन्नडा बोलते हैं, ठीक है, कश्मीरी, खासी, खासी आ गया, ठीक है, और ये बड़ी सारी लैंग्वेज ले रखी हैं, इनमें भी इसका प्रसारण होता है। होम स्टेशन की बात करें तो ऑल इंडिया रेडियो और रिकॉर्डिंग स्टूडियो है इसका नई दिल्ली भारत में। तो ये आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिख दोगे इसके बारे में। तो जो भी आप कर रहे हो, जैसे आपका कोई मुंबई से कोई प्रसारण हो रहा है तो उसका आप कहाँ कहाँ पे है, कौन कर रहा है, कौन उसका हेड है, क्यों प्रसारण कर रहा है, वो आपको इंट्रोडक्शन में लिखना होता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, आप सबको दिख गया होगा। उसके बाद आ जाएगा कि मन की बात के उद्देश्य क्या हैं। तो मन की बात जो है वो रेडियो के माध्यम से देश भर में जन जन तक पहुँचाने की प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की एक अनूठी पहल है, ठीक है। रेडियो पर अपने संबोधन के माध्यम से प्रधानमंत्री का लक्ष्य नियमित आधार पर आम आदमी से जुड़ना है, ठीक है। तो उनका मेन मोटिव क्या है, ये आपको लिखो, लिखना है, उद्देश्य लिखने हैं। तो यही है कि जो आम आदमी है उस तक पहुंचना, उससे जुड़ना, उससे बातें करना, उनकी परेशानियां सुनना, ठीक है, उनको संबोधित करना, ये इनका मेन मोटिव है, ठीक है। उन्हें सरकार की पहलों के बारे में सूचित करना कि सरकार के क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं, ठीक है। राष्ट्रीय निर्माण और शासन में आम आदमी का समर्थन भी चाहते हैं वो, ठीक है। तो ये आप सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो। अगर जनरली एक बात करें तो इसमें हर एक क्षेत्र की बात होती है, ठीक है। ये कोई पर्टिकुलर रीजन की बात नहीं होती यहाँ पे। मन की बात की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऑल इंडिया को संबोधित किया जाता है, सारे हर एक जो हमारे राज्य के लोग हैं, चाहे वो केंद्र प्रशासित प्रदेश जो होते हैं हमारे, वहाँ के लोग हैं, ठीक है, कहीं से भी हो तो उन सभी को संबोधित किया जाता है। क्या क्या गवर्नमेंट की स्कीम्स आ रही हैं अभी, ठीक है, जो जो लोग बेस्ट कर रहे हैं यानी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, योगदान है जिनका देश को विकास के लिए, देश के विकास के लिए, उनके बारे में भी बताया जाता है, ठीक है। जैसे अभी एशियन गेम्स हुए थे तो उनका भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा उन्होंने इसके बारे में भी चर्चा करी थी, ठीक है। उसके बाद ये सारी चीज़ें जो है वो की जाएँगी, ठीक है। तो ये, ये कोना आपको प्रधानमंत्री के रेडियो संबोधन के माध्यम से जुड़ने, सुझाव देने और सहभागी शासन का हिस्सा बनने का अवसर प्रदान करता है, ठीक है। तो यह मैंने आपको बता दिया कि इससे पहली बात तो आप भी वहाँ पे अपने व्यू रख सकते हो, ठीक है। आपको पता होगा प्रधानमंत्री जी जो है वो इंटरेक्ट करते हैं, बात करते हैं फ़ोन पे, है ना, लाइव भी करते हैं बात, तो वहाँ पे वो लोगों की परेशानियाँ भी सुनते हैं, ठीक है, लोगों के सुझाव सुनते हैं, ठीक है। तो ये भी हमारा क्या है, एक प्लेटफॉर्म है जो हमें इंटरेक्ट करने के लिए प्रोत्साहित प्रोत्साहित करता है। आप हिंदी में देख लीजिएगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट आप लिखोगे स्वरूप और संरचना, ठीक है। तो इसमें आपका पूरा आ जाएगा, जो भी एपिसोड में था वो आप सारा जो भी आपने सुना, ठीक है। तो मन की बात वन ज़ीरो सिक्स एपिसोड जो था पीएम का संबोधन, तो उन्होंने क्या कहा, मेरे प्यारे देशवासियों नमस्कार। तो ये आप सारी चीज़ें देख लोगे, इसमें पढ़ने वाला नहीं है। अब देखो ये हुआ था अक्टूबर में, तो यहाँ पे देखो अभी त्योहारों का हार्दिक शुभकामनाएं देंगे वो, ठीक है, दी उन्होंने। ये जो चीज़ें हैं ये सारी उन्होंने कही हैं, ठीक है। ये देखो जो जो चीज़ें यहाँ पे आपको पिक में दिख रही हैं ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें उन्होंने यहाँ पे इनको ज़्यादा बढ़ावा दिया था, ठीक है। और ये देखो twenty nine October two thousand twenty three को ये हुआ था वन ज़ीरो सिक्स एपिसोड, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने कहा कि दीपावली आने वाली है, ठीक है, और ये सारी चीज़ें उन्होंने करी थी, ठीक है। और बाकी इसमें आपको यही इन्होंने कहा कि आपको खादी उत्पाद की बिक्री मुश्किल से तीस हज़ार करोड़ रुपए की, ये ऐसे दे रखा है इन्होंने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दोहराना चाहता हूँ कि पर्यटक पर्यटन के लिए यात्रा करें, तीर्थ यात्रा पर जाएं, ठीक है। ये भी उन्होंने कहा कि आप टूरिस्ट जो है वो डेस्टिनेशंस पर जाएं, ठीक है, आनंद उठाएं, तीर्थ यात्रा पर जाएं, ठीक है। और उसके बाद कहा कि बजट में ये लिखा हुआ है इन्होंने, और इसमें इज़ नॉट इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो अब ये सारी चीज़ें उतार लोगे, ठीक है, वोकल फॉर लोकल, ठीक है। तो मन की बात में उन्होंने ये भी कहा था कि ठीक है, ये भी आप चीज़ें देख सकते हो यहाँ पे, लेकिन ये फोटो जो है इसके रिलेटेड नहीं है, लेकिन जो चीज़ें हैं उसी के रिलेटेड है, ठीक है। मतलब इसमें ये चीज़ थी इसलिए फ़ोटो ऐड कर दिया हुआ यहाँ पे। तो उसके बाद ये देखो त्योहारों का हमारा वो है, ठीक है, और हमें जो है वो क्या करना है आपको, ज़्यादा से ज़्यादा आप पेमेंट करो, डिजिटल इंडिया को प्रमोट करो, ये सारी चीज़ें वहाँ पे लिख रखी हैं, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा विषय और संवाद, इसमें आ जाएंगी आपकी सारी चीज़ें, ठीक है, ए टू जेड जो भी चीज़ें उन्होंने बोली होंगी, ठीक है। ये तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आप देख सकते हो, ठीक है, कि क्या था इसमें, क्या क्या मेन मोटिव थे, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे, यहाँ पे लिख रखा हुआ है इन्होंने कि दीपावली आने वाली है, ठीक है, तो इसका क्या है, आपको मेक इन इंडिया प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा चूज़ करने हैं, उनको ज़्यादा ख़रीदना है, ठीक है। उसके बाद थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का दिन जो है वो आप सबको पता है क्या हुआ है यहाँ पे, ठीक है। हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है उनकी जयंती मनाते हैं, ठीक है, जिनको आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, ठीक है, लोहा पुरुष। तो ये उन्होंने फाइव एट्टी जो हमारे होते थे, आपको पता है उस वक्त छोटे छोटे जो थे रियासत होती थी, उनको ज्वाइन करके एक बड़ा सा जो है वो हमारा मतलब स्टेट्स का निर्माण किया था, है ना, राज्यों का निर्माण, तो इसीलिए वो मनाया जाता है। तो उसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि हम उनके ऑनर करा उनको भी, ठीक है। फिर इसके अलावा एक और आपको पता होगा उन्होंने एक स्कीम चलाई थी, ठीक है, कर्तव्य पथ जिसको कहा जाता है।
और इसमें यह था कि आपको अलग अलग राज्यों से मिट्टी इकट्ठी करनी होती थी, है ना? तो ये भी उन्होंने इस पर कहा, ठीक है, जिसको कलश यात्रा एक कहा जाता है, अमृत कलश यात्रा, ठीक है। और उसके बाद ये देखो यहाँ पे हम एक संगठन ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं, नेशनल राष्ट्रीय व्यापी, ठीक है। किसके? सरदार साहब जी के जन्म जयंती पर, ठीक है। और इसमें ये होगा मेरा युवा भारत, यानी मेरा भारत, ठीक है, मेरा भारत संगठन भारत के युवाओं के जो अलग अलग यूथ है हमारे, उनको उनको, उनका टैलेंट देखने के लिए ऐसी चीज़ों को प्रमोट करने के लिए उन्होंने एक संगठन भी बनाया गया था, ठीक है। फिर ये वेबसाइट भी चलाई गई है मेरा युवा भारत, ठीक है। इसमें भी वही आ गया माई भारत जी ओ वी डॉट पर आप इस पर रजिस्टर कर सकते हैं। उसके बाद ये आ जाएगा अमृत वाटिका, मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कलश यात्रा इसको कहते थे। इसमें यही था कि अलग अलग राज्यों से आपको ये आप हिंदी वाले यहीं से उतार सकते हो, आप पिक भी लगा सकते हो, ठीक है, अपनी report में, but pic is not important क्योंकि आप सुन रहे हो, ठीक है। फिर ये तमिल लेखक से जो थे उनके बारे में उन्होंने बात करी, जिनका नाम था शिव शिव शंकरी, ठीक है, लेखिका थी, सॉरी, उन्होंने कहा बहन है हमारी शिव शंकरी, और इन्होंने जो है क्या प्रमोट करा है तो नीट इंडिया, ठीक है, ये आप सबको पता होगा। फिर ये आ जाते हैं हमारे, ठीक है, ये तमिलनाडु से थे आई थिंक, यहाँ पे लिख रखा होगा कहीं पे, हाँ तमिलनाडु से थे, और इनका नाम था पेरुमल जी, ठीक है। और इन्होंने क्या करा, स्टोरी टेलिंग जो होती है हमारी एक, इनके वहाँ पे बहुत फेमस है, तो उसको भी ये देखो उन्होंने तमिलनाडु की कहानी कहने की परंपरा जो है, स्टोरी टेलिंग की परंपरा जो है उसको संरक्षित करने के सराहनीय काम किया है, ठीक है। पिछले चालीस सालों से वो इसमें मिशन में लगे हुए हैं। फिर ये गुरु गोविंद जी की जयंती, ये भी आपको मैंने बता दिया, ठीक है। तो आप ऐसे करके जो है वो चीज़ों लिख सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें उन्होंने बोली, ठीक है। ये देखो तीस अक्टूबर को गुरु गोविंद जी की जो पुण्य तिथि है, तो दैट्स ऑल, आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो वैसे ऐसे करके लिखना है, ठीक है। और ये देखो हमारे ओलंपिक्स में वन वन मेडल्स भी जीते हैं, तो ये भी उन्होंने पैरा ओलंपिक जो सॉरी एशियन गेम्स हुए हैं वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद उन्होंने भी उनकी सराहना की, ठीक है, कि हमारा यूथ जो है वो गेम्स की तरफ ज़्यादा जो है वो ध्यान दे रहा है। फिर आ जाएगा मोदी जी का योगदान, तो इसमें मोदी जी का क्या योगदान है, तो आप बता दोगे कि मोदी जी जो है वो संबोधित करते हैं, ठीक है, और सफलताओं के पीछे लोगों का योगदान को सराहा है उन्होंने। जो जो लोग सफल हुए हैं, जैसे एथलेटिक्स में उन्होंने मेडल लाए वन वन इलेवन, तो one eleven sorry one hundred eleven, तो एक सौ ग्यारह सिंपली हिंदी में अगर बात करें तो उनको भी उन्होंने अच्छे से संबोधित किया है ना, उनका विश्वास बढ़ाया। सरदार वल्लभ भाई पटेल का ट्रिब्यूट ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आ जाएगा आपका जन प्रति स्पर्श, ठीक है। तो लोगों का क्या उसमें रहा, ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया कि लोगों के लिए उन्होंने, लोगों से जुड़ने के लिए ये उन्होंने प्लेटफॉर्म बनाया है, ठीक है। और सोशल मीडिया में भी बहुत ज़्यादा ये चीज़ें फैली हुई हैं ना, ट्विटर से लेके हर चीज़ आप लिख सकते हो, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप, ये हर जगह जो है वो लोगों को एक प्रेरित करने का काम कर रहा है, ठीक है। उसके बाद पहुंच का विस्तार ये मैंने आपको बता दिया। देखो फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर सहित अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने भी लाइव स्ट्रीम किया गया है इसका, ठीक है। और फीडबैक भी दिया है लोगों ने, कैसा लगा उनको, ठीक है। और बाकी आपको ये लिख लेना है, ठीक है, इसमें कुछ इतना करने वाला नहीं है। फिर आ जाएगा संवाद का सामाजिक प्रभाव। तो क्या इसका जो प्रसारण था, इसका सामाजिक प्रभाव क्या था? तो जिसमें वही था आत्मनिर्भर भारत, ठीक है, जो जो चीज़ें हैं, देखो सरदार वल्लभ भाई पटेल की क्यों इंपॉर्टेंस है, ये पता लगा होगा ना लोगों को कि उन्होंने फाइव एट्टी जो छोटे छोटे रियासत होती थी उनको मिला के एक, ठीक है, यानी इनको एकीकृत, इनके एकीकृत में उनका बहुत ज़्यादा योगदान है। फिर कर्तव्य पथ मैंने आपको बता दिया, ठीक है, जिसमें अलग अलग राज्यों से मिट्टी लेके आना था, ये मैंने आपको बता दिया। हर घर तिरंगा आपको पता है, ठीक है, जो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों हैं, ठीक है, उनके सम्मान के लिए उन्होंने कहा हर घर तिरंगा जो है वो आपको लगाना है। फिर ये सरदार साहब की जयंती आ गई, ठीक है, और मेरा युवा भारत वेबसाइट जो है उन्होंने चलाई गई है, ठीक है। तमिल लेखक जो थे, लेखिका सॉरी, जिनका नाम था शिवशंकरी, ठीक है, क्योंकि उन्होंने नीट इंडिया जो है इसको प्रमोट करा, ठीक है। उसके बाद कन्याकुमारी के मैंने आपको बता दिया पेरुमल जी, ठीक है, इनका क्या था, जो कहानी कहने की परंपरा है उसको संरक्षित करने के सराहनीय काम की है, ठीक है। और फिफ्टींथ नवंबर को पूरा देश जनजातीय गौरव दिवस मनाएगा, ये हो गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा किस किस विषयों का विश्लेषण हुआ, तो वो आपको लिख देना है, जो जो चीज़ें उन्होंने बोली, जैसे वोकल फॉर लोकल, स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो जो भी आप यूपीआई डिजिटल जो माध्यम से ज़्यादा भुगतान करना है, ठीक है, अटल टिंकरिंग लैब, ठीक है, अटल इनोवेशन लैब भी कहा जाता है इसको, ठीक है, और ये कॉलेज में इसका जो है इनोवेशन सेंटर खोले गए हैं। स्टार्टअप इंडिया, जय जवान जय किसान, जय जवान अनुसंधान, ठीक है, ये एक ही है। फिर ये संस्कृत उत्सव आ गया, तो ये सारी चीज़ों पे इन्होंने बात करी, जो जो ऊपर लिखा हमने, जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में, है ना, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिख दोगे कि रिपोर्ट्स, विषयों का विश्लेषण। उसके बाद आ जाएगा व्यक्तिगत अनुभव, यानी आपका क्या एक्सपीरियंस, आपने सुनने के बाद आपके क्या विचार हैं, आप क्या कहना चाहोगे इस चीज़ के बारे में। तो यही है कि मन की बात जो प्रसारण है ये पूरे इंडिया में फैला हुआ है और इसका बहुत ज़्यादा जो है वो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है, यानी प्रभाव है लड़कियों को कल्याण के लिए योग, खादी के उपयोग जैसे, ठीक है, मुद्दों, इन पे इन्होंने ज़्यादा प्रमोट करा, फोकस करा, और जो मुझे अच्छा लगा, आप ऐसे करके लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये कहते हुए मन की बात पीएम को राष्ट्रीय निर्माण के योगदान देने के तरीके के बारे में लोगों को सूचित करने, शिक्षित करने, तो इसमें बहुत ज़्यादा हमें नॉलेज भी मिलती है ना कि क्या क्या हो रहा है, ये चीज़ें सारी हमारे पास आती हैं जब हम सुनेंगे ध्यान से कि कितना खर्चा हो रहा है, कितने लोगों पे विकास की तरफ जो है वो सरकार सोच रही है, ये सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट में देखो, मन की बात बात भारत की 21 करोड़ 121 करोड़ आबादी जो है उसके साथ महत्वपूर्ण जानी जानकारी साझा करने का एक बहुत ही प्रभावशाली और शक्तिशाली उपकरण है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और आत्मनिर्भर बनने के लिए किए गए हैं कुछ काश कार्य किए गए हैं जिनकी प्रशंसा करते हैं, ठीक है। मैं प्रशंसा करती हूँ मतलब आप बता रहे हो ना, ये अपना एक्सपीरियंस बता रहे हो आप, अपने जो भी व्यूज़ हैं वो बता रहे हो, तो इसमें आप और भी ऐड कर सकते हो जो जो आपको अच्छी चीज़ें लगी होंगी, ठीक है, कि क्यों मन की बात जो है वो आपके लिए अच्छी है, या क्या इसके आपको चाहते हो कि कुछ सुझाव होने चाहिए कि इसको कैसे बेटर बना सक, सकते हैं हम, ठीक है। तो I hope कि यहाँ तक भी आपको पता चल गया होगा। उसके बाद ये को मुख्य बिंदु लिखे रहे कुछ यहाँ पे, ठीक है, जनता कर्फ्यू, ये तो पहले का है, ठीक है। फिर ये लिखा हुआ उन्होंने कि today when we compare global vaccination figure, ये पुराना है, ठीक है, लेकिन मैंने ऐसे लिखा दिया यहाँ पे। उसके बाद ये आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये भी आप लिख सकते हो, ठीक है। एक मिनट, समापन कहाँ गया? हाँ सॉरी, ये रहा समापन, ठीक है। तो एंड में आप सारा कंक्लूजन लिख दोगे, ठीक है। समापन क्या होता है, एक टाइप का समरी लिख सकते हो आप, या सारांश जिसको बोल सकते हैं, या फिर कंक्लूड क्या करा, तो इन्होंने इस, इस चीज़ पे बात ज़्यादा बात करी थी वहाँ पे, ठीक है। ये देखो एशियन गेम्स में हमारे जो एशियन गेम्स के अंदर भारतीय खिलाड़ियों ने ज़बरदस्त सफलता हासिल की, इसके बारे में बात करी उन्होंने, ठीक है। और प्रसिद्ध लेखिका शिवशंकरी जो प्रोजेक्ट था निट इंडिया, ठीक है, तो इसके ऊपर भी ज़्यादा बात करी। और श्रद्धांजलि अर्पित करी किसको, श्रीमती इंदिरा गांधी, इकतीस अक्टूबर को होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिख दो जो ऊपर लिखा हमने, ठीक है, पढ़ा। तो that's all and आशा करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा कि क्या क्या स्टेप्स होते हैं, क्या क्या आपको पॉइंट जो है वो फॉलो करने होते हैं वाइल प्रिपेयरिंग अ report, ठीक है। और ये था हिंदी माध्यम वाले बच्चों के लिए, जो भी हिंदी माध्यम के बच्चे हैं हमारे। तो आशा करता हूँ कि अगर फिर भी कोई डाउट रहता है आपको तो आप एक बार अपनी क्वेरी जो है वो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर रखिएगा, ठीक है। हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, पूरी हेल्प करेंगे आपकी। तो इसमें ये था कि कैसे आपको कोई रेडियो जो प्रोग्राम होता है उसको सुनना होता है कार्यक्रम को, ठीक है, और उस पर आपको एक report लिखनी होती है, ठीक है। तो सिंपल होता है, बस कुछ नहीं होता है, जो जो चीज़ें आप सुनोगे बस उसी को लिखना होता है, बस स्टेप पता होने चाहिए कि कैसे हम लिखते हैं, ठीक है। और इसको देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आप कोई भी टॉपिक उठा सकते हो, ठीक है, विषय उठा सकते हो और उस पर एक जो है वो report बना सकते हो, ठीक है। बस ये स्टेप फॉलो करो और अपने सुझाव दो, ठीक है। लास्ट में आप जो है वो कर दोगे जिसको हम बोलते हैं कंक्लूजन, ठीक है, वो सारी चीज़ें आप कर दोगे, समापन बोल सकते हैं आप, ठीक है। समाज में उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा, ठीक है, वो सारी, आपका व्यक्तिगत अनुभव क्या है, यानी आपका एक्सपीरियंस, पर्सनल एक्सपीरियंस, समापन, ठीक है, या पर्सनल आप बोल सकते हो आपके व्यूज़ क्या हैं उसके बारे में, ठीक है, या फीडबैक बोल सकते हो सिंपली कि आप क्या कहना चाहते हो इसके बारे में जो आपने सुना, बस। और फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी रहती है तो आप, हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, पूरी हेल्प करेंगे आपकी। बस आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी क्वेरी जो है वो ज़रूर रखनी है। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और जुड़े रहें हमारे साथ, ठीक है। कहीं पे भी आपको दिक्कत आ रही है तो चैनल को आपने कर देना सब्सक्राइब, ठीक है, और वीडियो कर देना है लाइक, बाकी आपको कुछ नहीं करना है। So have a good day.